रोमन समराज के इतिहास और वहां के समराज की स्थापना वहां पे महिलाओं की क्या दसा थी वहां निम्न बर्ग उच्च बर्ग और सिनेट असेंबली के बारे में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ अब मैं पढ़ाने जा रहा हूँ आपको रोमन समराज में दास प्रथा वा श्रम प्रबन्द। ऐसा माना जाता है कि रोम समराज के अंतरगत दास प्रधा अपने शरम पर थी। रोमन कानून के अनुसार दास को संपत्ति माना जाता था। दासों के लिए समान के सर्वोच सब्द का प्रयोक किया जाता था। दासों को एक वस्तू माना जाता था। जिने पश्तू के समान बजार में खरीदा और बेचा जाता था। दासों को पूंजी निवेश की दस्ती से देखा जाता था। दासों पर उनके मलकों का पूर्ण अरिकार होता था। दात लोग मौलिक एवं व्यधानिक अधिकारों से पूरी तरह वंचित थे। समाज में उनकी कोई हैसियत नहीं थी। रोमन समराज के अंतरगत अभिजातवर के पास पच्छमी छेत्रों में इस्पेन, गाल और इटली में विशाल घूभाग छेत्र थे। पच्छमी यूरोप की क्रिशी अर्ध व्यवस्टा में विशाल आकार की जमीदारों को लेटी फूडिया कहा जाता था। इसके अतिरिक्ष खनन और हच्छ लिपी उत्पादन के लगभग 90 प्रसीशत दासों से ही कराए जाते थे। मालकों का अपने दासों पर कठोर नियंटर होता था। इन पर अनेक प्रकार के अत्याचार किये जाते थे। एक इलाके से पकड़े गए दासों को एक साथ नहीं रखा जाता था। एक इलाके के दासों को दूसरे इलाके के दासों के साथ मिला दिया जाता था। ताकि आपस में मिलकर गुड़ वाजी ना करें। किसी एक काम में अलग-अलग भासा बोलने वालों को काम पर लगाये जाता था। इस प्रिकार डास में ना तो भासा ही संबन्द होता था और ना ही उनके मद्ध बंधुता पर अधारित कोई संबन्द होता था। उनकी आपस में अध्वा अपनी कोई पहचान रही होती थी। उन्हें अपने मालेक द्वारा दिये गए नाम से जाना जाता था। इससे इस्पश्च होता है कि उच्छवर्ग के लोग दासों के प्रति प्राय कूट्रपून ब्यवार किया करते थे। 24 सताब्दी में समराज कंसंटर्टाइण ने इश्याई धर्म को राज धर्म घोशित किया था। तब यह उमीद की कि दासों के प्रति मानवी दिश्ट्रिकों अपनाया जाएगा। लेकिन इसके बाद भी रोम में दासों की सिती में कोई विशेश परिवर्टन नहीं हुआ। रोम समराज के अनेक भागों में दास रोमन अर्ध व्यवस्ता के अभिन अंग माने जाते थे। क्योंकि अधिकान स्रम उन्ही के द्वारा किया जाता था। समराज आंग इस्टर्च के शासन के दोरान इटली की कुल आबादी 75 लाग थी। इसमें दासों की संख्या 30 लाग थी। चत्वी उच्वर्ग वारा दासों पर अनेक अत्याचार किये जाते थे। लेकिन साधारन जन्तक अध्रश्टी को उनके प्रती सहानवूती पूर्ण था। रोमन समराज में प्रथम सताब्दी इस्वी में युद्धों तथा लडाई जगलों में कमी आए। जिसके पढ़्यासरूप दासों की आपूर्ती कम हो गई। दास श्रम का संकट उत्पन्द हो गया। उच्वर जो दास श्रम पर आसित था। उसे दास प्रज्ण अथ्वा बेतन भोगी श्रमिकों जैसे उपायों का सहारा लेने के लिए विबस होना बड़ा। बेतन होगी श्रमिकों की अपेच्छा दास श्रम अधिक महंगा पड़ता था. क्योंकि बेतन होगी स्रमिक को केड़ काम वाले दिनों का बेतन देना होता था। जबकि दास स्रमिकों को पूरे साल भोजन देना पड़ता था, उसके अन्खर्चों को भी वहन करना पड़ता था, कालंतर में संबर्ट इसी कारण से पूर्वी प्रिदेशों में दास स्रमिकों की संख्या कम होने लगी, इसके प्रणासरू किसी के स्थानों पर दासों तथा मुक्त वेक्तियों को वैपार कारों में लगाया जाने लगा, क्योंकि वैपार में दासों की अधिक आवसक्ता नहीं थी, रोमन सम्राज के सहरी केन, रोमन सम्राज एक अतियन विरिस्तित सम्राज था, इस सम्राज में विधित प्रकार के दूरस छेत भी सम्रित थे, इस विरिस्तित सम्राज की जन संख्या दूसी सताबदी के मर्ज में लगभग 6 करोर तक पहुँच गई थी, इस काल में कियंद्री सत्ता की सहायतार आज जैसी कोई सरकार नहीं थी, अतै विरिस्तित सम्राज का सासन चलाना एक अठिन कार था, लेकिन इस काल में सम्राज के सहरी करण ने इस कठिन कार को सरल एवन सुवीजापूर बना दिया था, सहरी करण के साथ साथ रोम के लंबे चोड़े राज मारगों नहीं सम्राज के प्रसासनिक एकी करण में महात्पूर अठाकी, विरिस्तित रोमन सम्राज के अंतरकत दूर दूर तक अनेक नवी नगरों की इस्थाबना की गई, इनके माध्यम से समूचे सम्राज पर प्रभ प्रसासनिक नियंटर इस्थावित किया गया, समाजिक प्रणाली के मूल अधार माने जाने वाले विशाल सहरी केंडरों में प्रमुक सहर, सिकंदरिया, कार्थेज, एंटियाक और कुस्तुनिया थे, ये विशाल सहरी केंडरों में भूमर्द सागर के तटों पर इन सहरी केंदों में रूम छिकंदरियाऑ और एंटिया। रूम समराज के सबसे बड़े सहर थे। इसमें सिकंदरिया मिश्य में इस्ठिथा और एंटिया शीरिया में इस्ठिथा। सिकंदरिया रोमन सम्राज का संबध सबसे बड़ा बंदर गाह था कालांतर में जब रोम का पतन हो गया तब कुर्टुनिया सरवधिक विशाल सहर की शेणी में आ गया यह सहर चौती सतापदी एश्वी में उन्नती के सिकर पर पहुँच गया केंदी सरकार इनी सहरों के माध्यम से प्रांती ग्राम शेत्रों पे लगाती थी शहरी केंदों के इस्थाने उच्छवर करवसूली और संबंदित शेत्रों के प्रसाजने में महात्रपून सहयोग प्रदान किया जाता था इससे स्पस्थ होता है कि शहरी केंद प्रसाजने और नगर राज्यों के रूप में केंदी सासन के प्रमुक अंग होते थे नगर से एक ऐसी केंद को कहा जाता था जिसका अपना एक सुनिश्चित राज होता था इसमें उसके अरिकार छेट में आने वाले अनेख ग्राम सम्लिट होते थे नगर की अपनी नगर परिशद होती थी और अपने डंडनायक भी होते थे ग्रामों का दर्जा बढ़ा कर सहर का दर्जा दिया जाता था इसके विप्री सहर का दर्जा घटा कर ग्राम का दर्जा भी दिया जाता था यहीं सिटी समराज की प्रसंता और आप्रसंता पने भर होती थी रोमन समराज के अंदरगत आम लोगों में शहरी जीवन के पती विशेश आकर्षण हुआ करता था रोमन समराज के शहरी जीवन में निम लिखित विशेशा हैं थी जो लोगों को अपनी ओर आकर्षित करती थी पहला है नगरों में लोगों का जीवन ग्रामीर्ड लोगों के जीवन के अपिच्छा अधिक सुरचित था क्योंकि कार्षेथ, शिकंदरिया, एंतिया जैसे नगरों में सुरच्छा के विशेष प्रबन्ध थे दूसरा है नगर विभिन उद्योगों के प्रमुक केंद थे इहलिए यहां रोजगार के प्रचूर आवसर उपलत थे दूसरा है नगर वेपारे गतिविदियों के केंद थे यहां आवागवन की प्रचूर सुविजाएं सुलब थे अतह वेपारे लोग नगरों में ही रहना पसंद करते थे चौता है नगरों में ग्रामों की अपेच्छा अधिक नागरिक सुविजाएं उपलब थे ग्रामों के जीवन की तुलना में नगरों का जीवन अधिक सुख सुविजाएं से युक्त था आकाल के दौरान नगरों में खात पदातों की कमी नहीं होती थी पात्वा है नगर प्रसाफने एकाईयों के रूम में किरिया से उते इसलिए वहाँ पार लोगों की सुख सुविराओं पर विशे ध्यान दिया जाता था साथमा है नगरों में सारजनिक इसलान ग्रह भी उपलब्द है यह रोम के शहरी जीवन की खास विशिष्टा थी साथमा है नगरों में उच इस्थर के मनुरंजन के साधन भी उपलब्द थे सम्कालिंज एक कलेंडर से ग्यात होता है कि एक वर्ष में कम से कम एक सो छेत्ता दिन लोगों के मनुरंजन के लिए कोई न कोई कारक्रम चलता रहता था सम्कालिंज में दास्प्रथा क्या होती है गुलामी में जो गुलाम होते थे वह जो अभिजाद वर्ग था उनसे वह काम लेते थे खेती करवाते थे और उनका सोचन करते थे वहां की जो वेवस्ता थी दास्प्रथा की वेवस्ता थी वह बहुत फूर्पूर उनके साथ बेवार होता था इसके बारे मैंने आपको पढ़ाया है इस पार्ट को आप अच्छे पढ़िए इस प्रेरा अग्राप को अच्छे पढ़िए और इसके जो कोस्चन आंसर है उ और कोई समस्चा है कोई प्राब्लम है तो मैं रागेश पांड़ी आपको इतिहार पढ़ा रहा हूं आप लोग बेदे से समपर कर सकते हैं